इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक नई CSC ID के लिए हमें कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर CSC ID को बनाने का मैं लेटेस्ट प्रोसेस बताने वाला हूँ, जिसमें कि आप सभी लोग CSC ID के थ्रू बहुत सारी गवर्नमेंट सर्विसेज, बहुत सारी प्राइवेट सर्विसेज को एक्सेस कर पाओगे। आप सभी लोग डायरेक्टली अगर उन सर्विसेज को एक्सेस करने के लिए जाओगे तो आपको हर जगह अलग-अलग चार्जेस देने की ज़रूरत होती है, जबकि CSC ये पॉसिबल कर देता है कि सिंगल आईडी के जरिए आप बहुत सारे गवर्नमेंट सर्विसेज को एक्सेस कर पाते हो, उनके जरिए आप कमाई कर पाते हो। तो इस वीडियो में पूरा प्रोसेस देखेंगे कैसे हमें CSC ID के लिए अप्लाई करना है। सबसे पहले तो आप सभी को register dot C S C dot G O V dot in पर आना है। ये इसकी official website है, इसका जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। पोर्टल का जो इंटरफेस है आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का आएगा। यहाँ पर आपको एक नई CSC ID को अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई के सेक्शन में आना है और यहाँ पर आपको न्यू Registration की टैब पे क्लिक करना है। अब जैसे मैंने क्लिक किया है तो सबसे पहले तो यहाँ पर सेलेक्ट एप्लीकेशन टाइप के सेक्शन में हमें अपना एप्लीकेशन टाइप चूज करना है। यहाँ पर कई सारे टाइप के यूजर यहाँ पर Registration कर सकते हैं, जिसमें कि हमें यहाँ पर CSC VLE का जो ऑप्शन है जो ऊपर की तरफ आपको दिया गया है इसे ही हमें सेलेक्ट कर लेना है। अब जैसे मैंने यहाँ पर CSC VLE का जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि अब हमसे TC सर्टिफिकेट नंबर मांगा जाता है, जो कि आज की डेट में CSC का Registration करने के लिए ज़रूरी है। तो इसको लेकर के परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। TC का जो सर्टिफिकेट है वो भी आप इसी पोर्टल के थ्रू बना पाओगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर दोबारा से आपको अप्लाई की टैब पे आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन लास्ट में आपको दिया गया है TC सर्टिफिकेट का, तो हमें इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इतना करते ही हम TC की जो official website है उस पर हम आ चुके हैं, जिसमें कि यहाँ पर बताया गया है कि स्पैम वेबसाइट से आपको सावधान रखना है। यहाँ पर जो ओरिजिनल वेबसाइट है जो कि मैंने यहाँ पर जिस प्रोसेस से बताया उसी तरीके से आपको इस पोर्टल पे आना है और इसी पोर्टल के थ्रू आप सभी को अपना TC का जो सर्टिफिकेट है वो जनरेट करना है। अब सबसे पहले तो हम इस पॉपअप को क्लोज कर देंगे और पेज में नीचे की तरफ आप आओगे तो VLE अगर आपको बनना है तो उसके लिए आपके पास में TC का जो सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए आपको यहीं पर एक लॉगिन विद अस का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने पेज का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके का आएगा, जिसमें कि आप सभी लोग अगर फर्स्ट टाइम आ रहे हो, आप सभी लोगों के पास में अभी CSC ID नहीं है तो आपके यहाँ पर रजिस्टर का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे हमने क्लिक किया है TC का सर्टिफिकेट बनाने के लिए यहाँ पर हमसे कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन मांगी जा रही है, जिसमें कि हमारा नेम हो गया, जो कि आपके Aadhaar card पर जिस तरीके से मौजूद है उसी तरीके से इस बॉक्स में आपको फिल करना है। देन यहाँ पर अपना mobile number आप फिल करोगे, अपनी email ID, इसके अलावा आप सभी को अपनी जो कम्युनिकेशन की डिटेल्स हैं जो कि आपके आईडी प्रूफ पर मौजूद हैं उसी तरीके से आपको ये सारी इंफॉर्मेशन फिल करना है। जो कैप्चा कोड दिखाया गया है इस कैप्चा कोड को सेम इस बॉक्स में आपको फिल कर लेना है। यहाँ पर आपको अपनी फोटोग्राफ को भी अपलोड करने की जरूरत होगी। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर सबमिट का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे मैंने सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो हमारे सामने एक पेमेंट गेटवे शो हो जाएगा, जिसमें कि TC का जो सर्टिफिकेट है उसको बनाने के लिए यहाँ पर 1479 रुपीज़ का जो पेमेंट है वो करने की हमें ज़रूरत होगी, जो कि हम ऑनलाइन ही कर सकते हैं। ये जो सर्टिफिकेट है आप सभी को एक ट्रेनिंग मॉड्यूल दिया जाएगा जिसको आप कंप्लीट करोगे और उसके बदले में आप सभी को एक सर्टिफिकेट इशू किया जाएगा। तो यहाँ पर पेमेंट करने के बाद में आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा, जिसमें कि आप यहाँ पर देखोगे कि हमारा जो टीसी सर्टिफिकेट नंबर है, जो यूज़र नेम है वो जनरेट होकर के आ चुका है। यूज़र नेम ही टीसी का जो सर्टिफिकेट नंबर है वो होता है, जिसमें कि आप सर्टिफिकेट कोर्स है इसको आप चाहो तो बाद में भी कंप्लीट कर सकते हो। टीसी का जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको मिल चुका है, इसी को आपको उस फॉर्म में फिल करने की ज़रूरत होगी। आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको ट्रेनिंग मॉड्यूल कंप्लीट करना है। अगर आप बाद में सर्टिफिकेट चाहते हो, जो कि जरूरी भी है सीएससी की जितनी भी सर्विसेज हैं उनको अगर आप फुल सर्विसेज को इनेबल करना चाहो तो दोबारा से आप पोर्टल पर लॉगिन करोगे, जिसमें कि डैशबोर्ड के ऑप्शन पे आओगे। यहाँ पर कई सारे ट्रेनिंग मॉड्यूल आपको दिए जाते हैं, वीडियोज़ में आपको हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज में मिल जाते हैं, जिनको आप वॉच करोगे तो आपकी जो ट्रेनिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद में इसी से रिलेटेड आप सभी के सामने कुछ असेसमेंट आते हैं जिनको आप वन बाय वन कंप्लीट करोगे। जो आपने ट्रेनिंग वीडियोस देखे हैं उसके जरिए ही आप सभी की तैयारी हो जाती है, उसके माध्यम से ये सारे मॉड्यूल आप आसानी से कंप्लीट कर पाओगे। मॉड्यूल कंप्लीट होने के बाद में आप सभी का जो है यहाँ पर ऑनलाइन एग्जाम का जो ऑप्शन है वो हाईलाइट हो जाएगा, जिसमें कि आप सभी लोगों ने जिस तरीके से मॉड्यूल में ये जो क्वेश्चन है वो सॉल्व किए हैं उसी तरीके के कुछ क्वेश्चन आप सभी से पूछे जाएंगे और उन क्वेश्चन का आपको सही गलत आंसर जो भी है उसको सेलेक्ट करना है और इस तरीके से आप सभी का जो टीसी सर्टिफिकेट है वो भी सक्सेसफुली बन जाता है, जिसको आप अपने सेंटर पर प्रिंट करके लगा सकते हो। अब हमें टीसी का जो सर्टिफिकेट नंबर उस पोर्टल के जरिए मिला है वो हमें यहाँ पर फिल कर लेना है। mobile number यहाँ पर फिल करेंगे। जो कैप्चा कोड दिखाया गया है इस कैप्चा कोड को सेम इस बॉक्स में फिल करने के बाद में हमें सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि टीसी पोर्टल से बहुत सारी इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिक फेच होकर के आ चुकी है। जो भी registration के टाइम पर हमने इंफॉर्मेशन फिल की हुई थी वो यहाँ पर आ चुकी है। आपको क्या करना है, जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिल नहीं है पहले से, जो भी ऑप्शन ब्लैंक है उनको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने की जरूरत होगी, इंफॉर्मेशन को फिल करने की जरूरत होगी। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर अपना Aadhaar number फिल करेंगे। इसके बाद में आप अपनी स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उसे सेलेक्ट करने के बाद में लोकेशन टाइप के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो रूरल सेलेक्ट करना है, शहरी क्षेत्र से हैं तो आपको अर्बन का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद में ऑथेंटिकेशन टाइप का जो ऑप्शन दिया गया है, जिसमें कि अगर आपके पास में बायोमेट्रिक डिवाइसें हैं जिसमें कि फिंगरप्रिंट, आयरिस, तो आपको यहाँ पर उनके थ्रू भी ऑथेंटिकेशन करके registration कर सकते हैं। लेकिन मोस्टली नए लोगों के पास में अभी ये डिवाइसेस नहीं होगी तो ओटीपी का जो ऑप्शन है उसे ही सेलेक्ट कर लेना है और कैप्चा कोड जो दिखाया गया सेम फिल करने के बाद में टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे। जैसे हमने सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो ऑथेंटिकेशन का जो पेज है कुछ इस तरीके का आएगा, जिसमें कि आपको सबसे पहले तो टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद में ओटीपी जो है ऑथेंटिकेशन मोड सेलेक्ट है, आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी का जो ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक करना है। आपके Aadhaar card से जो भी mobile number पंजीकृत होगा उस पर एक ओटीपी आएगा जो कि आपको इस बॉक्स में फिल करना है और वैलिडेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
तो इतना करते ही आप देखोगे कि अब हमारा आधार से ऑथेंटिकेशन भी सक्सेसफुली हो चुका है। हमारे Aadhaar card से भी कई सारी इंफॉर्मेशन फेच होकर के आ चुकी है। यहाँ पर अप्लीकेंट का जो इमेज है वो हमें अपलोड करना है, जिसमें कि 20 केबी से मैक्स आपकी इमेज का जो साइज है वो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हम अपलोड कर लेंगे। इसके बाद में कियोस्क नेम के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को अपने CSC center का जो नेम है वो फिल कर देना है, जिसमें कि आपका कोई भी साइबर कैफे है या फिर आप जिस भी नेम से शॉप को ओपन करना चाहते हो वो आप नेम यहाँ पर अपने मन के मुताबिक फिल कर सकते हो। स्ट्रीट रोड लेन के सेक्शन में आना है, जहां पर भी आपका सेंटर मौजूद है वो सेंटर की जो लोकेशन है यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आप सभी को अपने जो पंचायत का नाम है, जो भी ग्राम पंचायत है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। विलेज का नेम आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे, पिन कोड को फिल करोगे। यहाँ पर आपको अपने पुलिस स्टेशन को भी चूज करने की जरूरत होगी, सेलेक्ट कर देंगे। और यहाँ पर अगला जो ऑप्शन आता है जिसमें कि आपको ध्यान देना है, यहाँ पर आपके सेंटर का जो लॉन्गिट्यूड है, लैटिट्यूड है वो आपसे मांगा जाता है। इसके माध्यम से ये गेस किया जाता है कि आपका जो CSC center है वो कहाँ पर मौजूद है, जिसमें कि आपको यहाँ पर जो पॉइंट ऑन द मैप का ऑप्शन दिया गया है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आपने जो भी एरिया ऊपर मैनुअली फिल किया होगा उसके मुताबिक आपकी जो लोकेशन है यहाँ पर पॉइंटर में मैप होकर के आ जाती है, जिसमें कि इसको आपको थोड़ा सा जूम करना है और यहाँ पर आप सभी को ड्रैग करके कुछ जहाँ पर भी आपका CSC center मौजूद है उसकी जो लोकेशन है उसको जितना इजेक्ट हो सके उस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। खुद का पैन है तो यहाँ पर इंडिविजुअल का जो ऑप्शन है उसे सेलेक्ट करेंगे, पैन नंबर फिल करेंगे और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा पैन वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद में CSC ID के साथ में हमें एक बैंक अकाउंट को भी लिंक करने की जरूरत होगी। जो भी CSC में आप काम करते हो कमीशन जो दिया जाता है वो इसी अकाउंट में आता है। तो यहाँ पर आपको अपना जो बैंक खाता है, करंट है या फिर सेविंग है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अकाउंट होल्डर के नेम के सेक्शन में अपना जो नेम है जिस तरीके से बैंक पासबुक पर है वो फिल कर देना है। आईएफएसओ कोड फिल करोगे और यहाँ पर जो भी अकाउंट नंबर है वो आपको फिल कर देना है। इसके बाद नीचे की तरफ देखोगे तो यहाँ पर ये जो अकाउंट डिटेल है इनको वेरीफाई करने के लिए हमें यहाँ पर चेक को अपलोड करने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि ध्यान रखना है कि 100 केबी से मैक्स यहाँ पर चेक का साइज नहीं होना चाहिए और चेक को कुछ इस तरीके से क्रॉप करना है जैसे मैंने यहाँ पर स्क्रीन पे आपको दिखा रखा है। कैंसिल करने के बाद में ही आपको यहाँ पर अपलोड करना है और वही चेक को आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। अगर आपके पास में चेकबुक नहीं है, आपने इशू नहीं कराया, तो आप अपने बैंक का जो पासबुक का फ्रंट पेज है वो भी आप अपलोड कर सकते हो, लेकिन मैं रेकमेंड करूंगा चेकबुक अगर पॉसिबल हो तो चेकबुक को ही आपको अपलोड करना है। इसके बाद में केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऑप्शन में आना है। यहाँ पर आपको कई सारे डॉक्यूमेंट देखने को मिलते हैं जिसमें कि passport, driving licence, voter ID card या फिर नरेगा जॉब कार्ड। इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास में मौजूद है उसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप वो डॉक्यूमेंट अब देने की ज़रूरत होगी, साथ ही यहाँ पर अपलोड करना होगा, जिसमें कि यहाँ पर केवाईसी डॉक्यूमेंट ब्राउज के ऑप्शन पर क्लिक करके आप सेलेक्ट कर लोगे। देन यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट कर लोगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। आपकी तरफ से CSC आईडी को अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ये जो registration पेज आया है, ये जो एप्लीकेशन नंबर शो हुआ है, इसका एक प्रिंट आउट निकाल लेना है और आप सभी लोगों ने जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड किए हैं, जिसमें कि नीचे की तरफ आपको बताया भी गया है कि जैसे चेकबुक, पैन कार्ड और इसके अलावा आपने जो भी साक्ष्य के लिए डॉक्यूमेंट दिया है अपनी आइडेंटिटी के लिए, वो आपको सारे डॉक्यूमेंट जो सीएससी के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं, जो कि ऑफिसर्स हैं, उनके पास में आपको सबमिट करने की ज़रूरत होगी। कॉल खुद उनकी तरफ से आ सकता है, आपसे डिमांड की जा, जा सकता है डॉक्यूमेंट के। बाकी अगर आपको कॉल नहीं आता है तो सीएससी बैंकिंग का जो पोर्टल है उस पर आपको डिस्ट्रिक्ट मैनेजर्स के जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो मिल जाती हैं। आप उनसे खुद से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बता सकते हैं कि मैंने सीएससी आईडी के लिए अप्लाई किया था और अभी तक हमारी सीएससी आईडी अप्रूव नहीं हुई है। तो ये जो डिटेल है कॉन्टैक्ट अस के सेक्शन में आओगे, अपनी जो भी स्टेट है सेलेक्ट करोगे, डिस्ट्रिक्ट चूज करोगे, सर्च करोगे तो आप सभी के सामने आपके जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं उनका mobile number, email ID show हो जाता है और सबमिट करने के बाद में फोर से फाइव दिनों के अंदर आपकी जो सीएससी आईडी है वो अप्रूव हो जाती है। बाकी सीएससी पोर्टल पर कौन-कौन सी सर्विसेज अवेलेबल हैं, उनको कैसे एक्सेस करना है, इसका एक डेडिकेटेड वीडियो मैं जल्द ही लाने वाला हूं, जिसके थ्रू आप सभी लोग इन सर्विसेज को कैसे एक्सेस करोगे, कैसे कमाई करोगे, उसका कंप्लीट प्रोसेस मैं बताने वाला हूं। तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिएगा, अपने और भी फ्रेंड और फैमिली में शेयर करिएगा। इसी तरीके के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अगर आप चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।